हेलो दोस्तों, good morning to all of you and welcome to Treasure of Study. दोस्तों आज की इस वीडियो क्लास में हम 1 जुलाई से रिलेटेड Current Affairs के जितने भी क्वेश्चंस बनेंगे उनको डिस्कस करेंगे और इन क्वेश्चन से स्टैटिक जीके के जितने भी क्वेश्चंस निकल के आएंगे उनको भी हम डिटेल में जानेंगे। आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। वीडियो के लास्ट में एक क्वेश्चन पूछा जाएगा, आपको उसका जवाब कमेंट बॉक्स में बताना है। स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में रक्षा कॉन्क्लेव 2020 गुजरात का उद्घाटन किसने किया है? तो रक्षा कॉन्क्लेव 2020 गुजरात, इसका उद्घाटन किया था हमारे प्रेजेंट टाइम के रक्षा राज्य मंत्री श्रीपद नायक। श्रीपद नायक प्रेजेंट टाइम पे हमारे रक्षा राज्य मंत्री हैं, इन्होंने ही इसका उद्घाटन किया था। अब आज की वीडियो का हमारा पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय एस्टेरॉयड दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 30 जून को अंतर्राष्ट्रीय एस्टेरॉयड दिवस मनाया गया है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। एस्टेरॉयड यानी क्षुद्र ग्रह, क्षुद्र ग्रह दिवस मनाया गया है 30 जून को। एस्टेरॉयड के प्रभाव से होने वाले खतरे के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसे हर साल 30 जून को मनाया जाता है। ये 30 जून, जून मंथ का लास्ट डे है जो मनाया गया है। जून मंथ में अब तक जितने भी डे इम्पोर्टेंट डे मनाए गए हैं वो सब आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में लिखने हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, हाल ही में मलावी के नए राष्ट्रपति के रूप में किसे चुना गया है? तो अभी लाजर चकवेरा को मलावी के नए राष्ट्रपति के रूप में चुना गया है। इन्होंने अपने प्रतिद्वंदी पीटर मुथारिका को हराकर ये चुनाव जीता है और मलावी के नए राष्ट्रपति बन गए हैं। लाजर चकवेरा ये मलावी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख हैं। बात है मलावी की तो मैप में देखिए ये है मलावी, कैपिटल है लिलोंगवे और मुद्रा है मलावियन क्वाचा। राष्ट्रपति यही बन गए हैं लाजर चकवेरा। क्वेश्चन नंबर 3 है, हाल ही में भारत का पहला कवक पार्क कहाँ विकसित किया गया है? तो भारत का पहला कवक पार्क यानी लाइकेन पार्क विकसित किया गया है उत्तराखंड में। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अब ये विकसित उत्तराखंड में किया गया है तो उत्तराखंड के वन विभाग द्वारा इसे तैयार किया गया है और उत्तराखंड में एक जिला है पिथौरागढ़, वहां पर इसे बनाया गया है।
कवक को इंग्लिश में लाइकेन बोलते हैं और उत्तराखंड में लाइकेन की 600 से अधिक प्रजातियां पाई जाती हैं, जो कि इंडिया में सबसे अधिक मात्रा में है। इसके बाद जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में पाई जाती हैं। बात है उत्तराखंड की, तो आप इमेज में देखिए, ये है उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल है देहरादून, लेकिन अभी कुछ दिन पहले उत्तराखंड की जो कैपिटल है ग्रीष्मकालीन कैपिटल यानी समर कैपिटल, वो बनाया गया था गैरसैंण को। गैरसैंण को उत्तराखंड की समर कैपिटल बनाया गया था। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत और राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य। क्वेश्चन नंबर फोर है, हाल ही में किस मंत्रालय के द्वारा 28 जून से 12 जुलाई तक संकल्प पर्व मनाया जा रहा है? तो संकल्प पर्व मनाया जा रहा है संस्कृत मंत्रालय के द्वारा। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। 28 जून से 12 जुलाई तक इसे मनाया जाएगा। इसमें होगा क्या? तो इसमें जो कार्यालय होते हैं, जितने भी सरकारी कार्यालय हैं, उनके आसपास सभी कर्मचारियों को पांच पेड़ लगाने के लिए रेस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है। और ये पांच पेड़ कौन-कौन से हैं? ये हैं बरगद, आंवला, पीपल, अशोक और बेल। कौन-कौन से हैं? बरगद, आंवला, पीपल, अशोक और बेल। प्रधानमंत्री मोदी के आह्वान पर इसे शुरू किया गया है। संस्कृत मंत्रालय के द्वारा शुरू किया है। तो हमारे प्रेजेंट टाइम पे संस्कृत और पर्यावरण मंत्री कौन है? तो संस्कृत और पर्यावरण मंत्री हैं प्रहलाद सिंह पटेल। क्वेश्चन नंबर फाइव है, हाल ही में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को कब तक के लिए बढ़ाया गया है? तो प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना को नवंबर 2020 तक के लिए बढ़ा दिया गया है। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। अभी प्रधानमंत्री मोदी ने 30 जून को राष्ट्र को संबोधित किया था और उसमें ही इसके विस्तार की घोषणा की गई। ये जो प्रधानमंत्री मोदी का संबोधन था, ये छठा संबोधन था कोरोना महामारी के प्रकोप के बाद। इस योजना में नब्बे हजार करोड़ रुपए का विस्तार भी किया जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हाल ही में किस भारतीय एम्पायर को आईसीसी के एलीट पैनल में शामिल किया गया है? तो आईसीसी के एलीट पैनल में अभी शामिल किया गया है भारतीय एम्पायर नितिन मेनन को। ऑप्शन बी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। ये तीसरे ऐसे भारतीय हैं जिन्हें आईसीसी के एलीट पैनल में शामिल किया गया है। इनसे पहले वेंकट राघवन और सुंदरम रवि, इन दोनों को शामिल किया गया था।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में गीता नागभूषण का निधन हुआ है, वह कौन थी? तो गीता नागभूषण एक लेखक थी। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है। जो आप इमेज में दिखाई दे, दे रहे देख रहे हैं वो है गीता नागभूषण। ये कन्नड़ भाषा की लेखक थी और इन्हें केंद्र साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी सम्मानित किया जा चुका है। क्वेश्चन नंबर एट है, हाल ही में किस राज्य ने किल कोरोना अभियान शुरू किया है? तो किल कोरोना अभियान इसे शुरू किया गया है मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। किल कोरोना इसमें होगा क्या? तो इसमें डोर टू डोर सर्वेक्षण किया जाएगा और नागरिकों का कोविड नाइन्टीन के साथ साथ अन्य बीमारियों का भी परीक्षण इसमें किया जाएगा। बात है मध्य प्रदेश की, तो मध्य प्रदेश की कैपिटल है भोपाल, मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान और राज्यपाल हैं लालजी टंडन। लेकिन अभी लालजी टंडन की तबीयत खराब है और इनके स्थान पर आनंदीबेन पटेल जो कि उत्तर प्रदेश की राज्यपाल हैं, उनको मध्य प्रदेश का अतिरिक्त राज्यपाल का कार्यभार दिया गया है। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में बीईटी 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से किसे सम्मानित किया गया है? तो पॉप स्टार बेयोंस को बैट 2020 ह्यूमैनिटेरियन अवार्ड से सम्मानित किया गया है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। पॉप स्टार बेयोंस जो आप इमेज में देख रहे हैं ये है पॉप स्टार बेयोंस और इन्होंने कोरोना महामारी के दौरान बहुत ही सराहनीय कार्य किया है, इसी के लिए इन्हें ये अवार्ड दिया गया है। इन्हें ये अवार्ड अमेरिका की पूर्व फर्स्ट लेडी मिशेल ओबामा के द्वारा दिया गया है। क्वेश्चन नंबर टेन है, हाल ही में किस राज्य ने सबसे बड़े प्लाज्मा थेरेपी टेस्टिंग कार्यक्रम प्रोजेक्ट प्लेटिना का शुभारंभ किया है? तो प्रोजेक्ट प्लेटिना ये दुनिया का सबसे बड़ा प्लाज्मा थेरेपी टेस्टिंग परियोजना है और इसे अभी महाराष्ट्र गवर्नमेंट के द्वारा शुरू किया गया है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर है। महाराष्ट्र की राज्य सरकार ने इसके लिए सोलह पॉइंट पैंसठ करोड़ रुपए की मंजूरी दी है। कितने करोड़ रुपए की? सोलह पॉइंट पैंसठ करोड़। बात है महाराष्ट्र की, तो मैप में देखिए ये है महाराष्ट्र, कैपिटल है मुंबई, सीएम है उद्धव ठाकरे और गवर्नर है भगत सिंह कोश्यारी। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में जेईएम पर ट्राइब्स इंडिया स्टोर का उद्घाटन किसने किया है? आपके पास ये चार ऑप्शन हैं, आपको इसका जवाब कमेंट बॉक्स में हमें बताना है। तो ये थी आज की हमारी Current Affairs की वीडियो। आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। Thanks for watching.